कॉंग्रेस का साथ मतलब जनता का विकास कॉंग्रेस ने जनता से किये अपने हर वादे को पूरी इमानदारी और निश्ठा के साथ निभाया है लोगों से किये हर वादे को पूरा करने की परंपरा और द्रिट संकल्प लिए कॉंग्रिस ने मद्य परदेश की जनता से भी कुछ वादे किये हैं जिने हर हाल में कॉंग्रिस पूरा करेगी सबसे पहले सभी घरों में मातर 500 रुपे में गैस सिलेंडर दिया जाएगा उसके बाद हर महिला को 1500 रुपे प्रति महिने की धनराशी दी जाएगी इसी के साथ सभी को 100 यूनिट बिजली माफ और 200 यूनिट बिजली हाफ की पहल भी कॉंग्रिस द्वारा की जाएगी किसानों के सुखी जीवन को प्रात्मिक्ता देते हुए किसानों का सारा कर्ज भी माफ किया जाएगा हर राज्य की तरह कॉंग्रेस द्वारा मद्यप्रदेश में भी पुरानी पेंशन स्कीम योजना को लागू किया जाएगा कॉंग्रेस ने देश की जनता को जो भी सपने दिखाए हैं वो हर हाल में सच करके दिखाए हैं और यही कारण रहा है कि इस बार देश की जनता ने हिमाचल और करनाटक से भाजपा को जड़ से उखाड फेका और कॉंग्रेस को भारी भौमत के साथ विजे दिलाई करनाटक में कॉंग्रेस ने जनता से किया हर वादा निभाया है अब बारी है मद्यप्रदेश की